पूत्रोप से श्री देविंद सिंग्राना जी को सदस्ता प्रपत्र देकर पाटी की सदस्ता दर्णा श्री सुर्जी सिंग् सालाथिया जी को भी किम ये आलाखिया जी कोस्टा आलाखिया है कर दो कोई रहे और्क वा थाओ यहीं सब्सक्रेशा समय उज है सब्सावब पहिते हैं मेरा शादर अनुरोध होगा अपने केंद्रिय मंत्री मानिय दॉक्टर जी तेंद्र सिंग जी से कि आज अपने बीच जो नए सदस सामिल हुए हैं उसका सब्दों के माद्यम से अभी बादन करें मानिय जी तेंद्र सिंग आज़ बीच मंत्री परिशद में हमारे सीनियर साथी एवं वरिश्ट नेटा आदनी धर्वेंद्र परदान जी राश्ट्री महा मंत्री तरुन जुग जी जमो किश्मीर परदेश के सहे परवारी आशिश सूद जी हमारे जमो किश्मीर के परदेश अध्यक्ष गरविंद्र नेना जी पूर्व उपमुख्य मंत्री डॉक्टर निर्मल सिंग जी कुविंद्र गुपता जी लोकसभा में मेरे सांसत साथी जोगल किशोर जी सबसे पहले तो अभिनंदन है स्वागत है इस परिवार में दो और सदसे आज जुड़ रहे हैं देवेंद्र सिंग जी और सुजीर सिंग जी जिस प्रकार पिछले साथ आठ वर्षों में परदान मंत्री जी ने जमो किश्मीर को प्रात्मिक्ता दी है और आपको समर्ण होगा कि परदान मंत्री बनने के तुन्त बात उनके आरंभिक व्यक्तवियों में एक वार कहा गया था कि देश के वो शित्र वो हिस्से जो राज जो कहीं न कहीं मुखिधारा से छूड़ गए या पिशली सरकारों की कुताई के कारण प्रास्मिक्ता में नहीं आए उनको विक्सित करके विक्सित शित्रों के साथ जोड़ा जाएगा भलेई पूर वत्तर हो भलेई जो किश्मीर हो और उस दिन से लेकर के आज तक हम ये भी कैसे भूल सकते हैं कि जो सर्व प्रसम दिपावली हुई है 26 अक्तूबर 2014 आप तो समझ सकते हैं कि भारतिय समाज में पहली दिपावली का कितना महतुर रहता है भलेई वो विवाह के बाद हो भलेई किसी शुबकार के बाद हो और यहां ये पहली बार हम देख रहते हैं कि प्रधान मंतरी बनने के बाद अपनी सर्व प्रसम दिपावली उन्होंने किश्मीर घाटी में जाकर के बाड़ ग्रस लोगों के बीच में विताई है उस दिन से लेकर के आज तक मोधी जी के नित्रित में जो नवीन भारत न्यू इंडिया की विकास यात्रा चल रही है उसमें जमो किश्मीर को प्राथविक्ता दी गई यदि क्रोना काल को छोड़ दिया जाए तो मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा काल खंट गुजरा है हित्रों को टच करना चाहता हूं एक ही दिन में उनका प्रवास जमो में भी रहता स्रीनगर में भेता और लेवी भी रहता और इसलिए यह सभाविक है कि वो प्रतेक नागरिक वो प्रतेक कारे करता चाहे वो इससे पूरो किसी भी बंधन में क्यूं ना हो मोदी जी से प्रेडित होकर के जो उनकी प्रतिबंदता है और जो कोई भी राश्चुवाद और देश भक्ती को प्रतिबंद है उसके लिए स्वभाविक है कि वो इस परिवार का हिस्सा बने इसके उपरांत पांच शे अगस दोहजार उन्नीस के बाद आदी ग्रहमत रिश्री अमिर्शा जी ने एक नया संवीधानिक इवन प्रशासनिक परिवर्तर लाकर के जम्मू किश्मीर को एक नई दिशा दी और उसको भारत की अथ्वार्नमीन भारत की विकास यात्रा का एक अभी नांगा बना दिया और साथ ही साथ हमारे राष्ट्रिय अध्यक्ष जेपी नड़्डा जी जो अध्यक्ष बनने से कई बरस पहले तक प्रभारी रहे राष्ट्रिय महामंत्री के रूप में भी उनके बाद जम्मू किश्मीर का दाईत हो था पर तेक कार्यकरता को भ या दूसरे ऑलनाइन माध्यम से संबोदित ना रहते और आज हमें गर्व है कि हम कारे करता हैं उस राजनितिक दल के जो विश्व का सबसे बड़ा राजनितिक दल है और उसके साथ हमारे दो और मित्र जुड रहे हैं एक सांकेतिक अवसर भी है ये जम्मू किश्मीर के उ उन सभी वासियों के लिए चाहे किसी भी संभाग से तालूक रखते हों क्योंकि संतुलित विकास और संतुलित परगती का जो संदेश मोदी जी के माध्यम से गया है उसका ये प्रतीक है क्या है हम सब जूड जाएं जैसे मोदी जी अक्सर कहते है कि सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रियास और जम्मु किश्मीर को पुना उसी डगर पर लाना, उसको खड़े करना, उसी शान और शौकत के साथ, इसलिए सबका प्रियास अनिवारे है, हमारे दो मित्रों ने आज ये स सिद्ध करके सारे जम्हों किश्मीर वासियों को कारेकरताओं को राजनेतिक जीवन से जुड़े सभी को एक संदेश दिया है और मुझे विश्वास है कि आज हम सुतंतरता के 75 वर्ष से गुजर रहे हैं आने वाले सालों में जब भारत विश्पटल पर प्रतम सिर्णी में खड़ा होगा जम्हों किश्मीर उसके मुकड के नूर के रूप में उजवल उजवल दूर से दिखाई देगा एक बार फिर से देविंद्र जी का और सुजीद जी का बहुत बहुत अभी रंदर मेरा भी नमर निवेदन है माननिये समय तक विधाय प्रोवेंशियल प्रेसेडन रह चुके नस्टनल कॉंफरेंस के स्री देविंद्र सिंग्राना जी से कि आप अपने सब्द रखें माननिये देविंद्र सिंग्राना जी माननिये दुर्मिंद्र पर्दान जी माननिये डॉक्टर जेतेंद्र सिंग्जी माहमंतरी माननिये तरुन चुक जी परदेश अध्यक्ष माननिये रविंद्र गेना जी माननिये सांसद जमू पूँच पार्लिमेंटरी कॉंस्टिटरंसी माननिये जुगल जी सापका डिप्टी चीफ मिनिस्टर कविंदर सिंग्जी कविंदर गुप्ता जी और निर्मल सिंग्जी और सह परबारी माननिये अशीज सूच जी एक लंबा सफर है सियासित का और उसके चलते एक ऐसा पड़ाव आया जहां मैंने एक जमू डेक्लिरेशन का एवान किया और एक कोशिश की कि एक जमू से पुलिटिकल नेरेटिव पूरे इंकलूसिव जमू कश्मीर के लिए बनाया जाए जो एक ऐसा नेरेटिव हो जो जमू से हो जो जमू का हो और पूरे जमू कश्मीर के लिए हो और इस नेरेटिव को जो मैंने एक शकल दी तो मैंने सभी दलों से बातचीत की उन से कहा कि इसमें अपना योगदान दें क्योंकि एक निशान एक विधान और एक पर्थान के बाद मैं ये समझता था जाती तोर पे कि एक पुलिटिकल नेरेटिव जो है वो जम्मू का होना चाहिए क्योंकि जम्मू के लोगों की अपनी एक आंखशाएं हैं अपनी भावनाएं हैं उनकी अपनी कुछ तवक्तात हैं और उनको एक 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 एसास है कि शायद उनके साथ बदसलूखी हुई वो एक इसी एसास कमतरी का शिकार थे और इसलिए हमने कोशिश की कि एक जम्मू डेक्लिरेशन के माद्यम से जम्मू की आवाज बनाएं क्योंकि हमारा ये मानना था कि अगर जम्मू से आवाज निकलती है for an inclusive जम्मू और कश्मीर, it'll strengthen the country and it'll strengthen जम्मू और कश्मीर and also strengthen the ethos of जम्मू और कश्मीर उसके चलते विबिन दलों से बात हुई, civil society से बात हुई, intellectual से बात हुई और विरोध अभास भी हुआ, कुछ लोगों ने इतराज किया मेरे इस वक्ततवे पे, जमात के अंदर भी कुछ एक्तलाफात हुए लेकिन भारती एजनता भारती, रिविंदर रहना जी यहां बैठे हैं और मेरे और साथी जो यहां बैठे हैं जो कहीं न कहीं मेरे साथी रहे, कहीं लेजिसलेटर में रहे, कहीं कहीं रहे इन्होंने अपना योगदान देने के लिए और जब मैंने केंद्रे नेत्रेटर से भी यहां बात की अपने जम्मू डेकलिरेशन के लिए they were very forthcoming on the जम्मू डेकलिरेशन और मैं यह समझता हूं कि वक्त आ गया है कि जम्मू की एक आवाज होनी चाहिए जम्मू 2 should have a narrative for जम्मू in किश्मीर जम्मू also has the right to have a narrative for जम्मू in किश्मीर a political narrative after all the state was carved out by the dogras Maharaja Gulab Singh carved out the state and it was Janis Ravar Singh, a dogra again who took the boundaries up to Tibet and this Jammu in किश्मीर was carved out by the dogras and there are sacrifices of the dogras dogras also must have a narrative, a political narrative on Jammu in किश्मीर it will be our endeavor and effort under the leadership of the Bharatiya Janata Party Prime Minister Modi Saab, Amin Shah Saab and all the political elite of the party to work to create a narrative and a place for Jammu in Jammu and किश्मीर and in the country and to strengthen the secular ethos there are people who want to weaken the ethos of Jammu and किश्मीर there are some people who are the perpetrators of the Dixon plan Jammu declaration, we feel, will defeat those who want the Dixon plan to succeed Dixon plan cannot succeed as long as we exist in Jammu and किश्मीर and we will not allow Dixon plan and their supporters to succeed and defeat people who stand for the country and have a nationalist approach we join the party with this in mind and we are sure that in the national interest the party will help us take our forward the aspirations of the people of Jammu who feel relegated and have a sense of deprivation I thank Dravinder Pradhanji and through you Nada Saab, Amit Shah Saab and the Prime Minister Modi Saab for giving us an opportunity and the President of the Pradesh Ravinder Ghayna Ji and Tarun Chokh Saab and Surat Saab for giving us an opportunity to be a part of this party and to work for the party and I am sure we will contribute in a humble way as small workers of the party to strengthen the party and strengthen the people of Jammu and Kashmir Ravinder Kann. Mr. Shungal consciencour. Mr. Shungal Bay ashamed to be a part of the ministry, Mr. action and jump. Mr. माननी दिमिंदर परधान जी, जिनाब डाक्टर जितेदर सिंग साथ, मंच पे अपस्तित हमारे जमु कुश्मीर के परधान अरविंदर रहना जी, मेंबर पार्लिमेंट जुगल कुश्वर शेर्मा जी, डाक्टर निर्मल सिंग साथ, सूद साथ, और किविंदर गुपता जी, बड़े लंबा अर्सा है एक जमास में रहते हुए, आज हमने पिछले 40-45 साल जो है सियासत में जम्मु कुश्मीर की स्पाल्टिक्स में अपना रोल अदा किया है, और आज हम भारतिय जनिता पार्ठी की मेंबर्शिप के लिए हम इस जमात में शामल हुए हैं, मैं दुविंदर परधान जी आपका, और माननी हमारे भाई जितन्दर, डाक्टर जितन्दर सिंग जी का, और तमाम जो हमारे माननी परधान मंत्री जी, घरे मंत्री जी और जेपी नडा साब, मैं सब का और तरण सुख जी का, सब का बहाद शुक्र गजार हूँ, कि उन्हों ने हमें इस पार्टी में शामल किया, और आप जो हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे, कि किस तरीके से इस जमार्ट को मजबूत किया जाए, और किस तरीके से हम अपना जियनके में जमु कुश्मीर में जो मुश्कलात है, उसको कैसे हल किया जाए, उसके लिए हम बारपूर कोशिश करेंगे, और बारपूर कोशिश करेंगे, तो मैं ज़्यादा ना कहते हुए, जैसे दिवंदर सिंग राना जी ने ये कहा कि हम जमु डेकलरेशन की बात की है, ये बात पिछले पांच साथ महिने से, हमने इस बात पर काम करना शुरू किया था, और यो लोग गुदी जीब हैं महां, उन से भी बात की, और बाकी पार्टीज को भी आफर किया था, कि हम सब अकिठे होके जमु की अवास बनें, और जमु कश्मीर ये अवास जो है, निकल के जाए, और जमु कश्मीर के साथ जो इनसाफ किया जाए, और हर तरीके से ऐसा काम किया जाए, जिसमें से हम मानिये परधानमंत्री जी के, और यहां के तमाम जो बीजेपी के नेता हैं, इनके हाथों को मजबूत किया जाए, करने के लिए बारपूर कोशिश करेंगे, काम करेंगे, बहुत-बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, जैहि जम्मू कस्मीर के विशे पर लगातार संघर्श करने वाले हमारे लोग प्रिया मानिये प्रदेश अध्यक्ष, श्री रविंद्र रैना जी से आग्रहोगा, इस स्वभागल साली समारोह में अपना साधुबाद ग्याफित करें, मानिये रविंद्र रैना जी बहुत बहुत धन्यवाद, परमादर निये केंदर सरकार में मंतरी भरतिय जनथा पार्टी के वरिश नेता स्रीमान दर्मेंदर परधान जी, परमादर निये डॉक्टर जदेंदर सिंग जी, भरतिय जनथा पार्टी के राष्टिय महा मंतरी परमादर निये साथ श्रीमान डॉक्टर निर्मल सिंग जी श्रीमान जुगल किशोर शर्मा साथ श्रीमान कवेंदर गुपता जी श्री आशी सूजी संजे जी और यहां सभी जो मेरे दो सहयोगी जिनूने आज भरतिय जनता पार्टी का दामन थामा है श्रीमान देवेंदर सिंग राना जी और श्रीमान सुर्जीत सिंग सलाथिया साहब को मैं भारतिय जनता पार्टी में शामिल होने पर हैदे से भधाई देता हूँ और इन्हें धेरों शुप काम नहीं देता हूँ और मुझे विश्वास है कि आने वाले दिनों में हम सब मिलकर पूरे जमु कश्मीर में कारे करेंगे और जो मिशन जमु कश्मीर के अंदर भारतिय जनता पार्टी ने लिया है कि आगामी जमु कश्मीर में परीसीमन होने के बाद डीलिमिटेशन की प्रक्रिया होने के बाद जब जमू कश्मीर में विधान सभा के चुनाव होंगे प्रचंड बहुमत के साथ जमू कश्मीर में भारतिय जनता पार्टी की सरकार बने पचास से अधिक सीटें जीत का मिशन फिफ्टी प्लस को लेकर जो हम चले हैं हम उसमें कामियाब होंगे और जमू कश्मीर का अगला मुख्य मंत्री भारतिय जनता पार्टी का बने इस विश्वास के साथ मैं अपने दोनु सहयोगिऊं का जनुने आज भारतिय जनता पार्टी का दामन थामा है श्रीमान देवेंदर सिंग राना जी और श्रीमान सुर्जीत सिंग सलातिया साथ मैं इनका धन्यवाद करता हूँ और मुझे पुरा विश्वास है हम मिलकर काम करेंगे और इनके पार्टी में शामिल होने से पार्टी की ताकत और पूरे चम्प कश्मीर में बढ़ी है महरेदे से आपका धन्यवाद भी करता हूँ और आपने वरिष्ट सयोगी साथियों का जो आज इस कारीक्रम में विशेश उपस्तित रहे श्रीमान धर्मेंदर परधान जी श्रीमान हर्दी पूरी जी और हमारे मानीय केंद्री मंदरी डॉक्टर जेटेंदर सिंग जी महरेदे से आप सबका धन्यवाद करता हूं जो आपने विशेश समय निकाल कि यहां आज इस कारीक्रम को पूर्ण किया आप सबका बहुत-ब